उडिसा के चिलीका में नए पक्षियों का आगमन विदेशी पक्षियों के लिए चिलीका अब बन गया स्वर्ग जैसे जैसे ठंड बढ़ने लगी है वैसे वैसे देशी और विदेशी पक्षियों की संख्य यहां दिन बर दिन बढ़ने लगी है यहां की रंग बिरंगी पक्षी सभी परेटकों का मन मुह लेती है नवंबर चौथे सप्ता में चिलिका में एक लाग छे हजार से भी ज्यादा और 146 प्रजातियों से भी ज्यादा पक्षियों को यहां देखा गया उन में से सिर्फ नल जंगलों में 56,000 से अधिक असी प्रजाति के पक्षी आई हुए हैं और चिलिका के अन्य अंचलों से कुल 50,000 से अधिक और 66 प्रजाति के पक्षियों को देखा गया है चिलिका वन्य प्राणी विभाग बलु गाओ द्वारा पक्षियों के सुरक्षा के लिए पुक्ता इंतजाम किये गए हैं हर एक कैम्प में तीन अस्थाई गाड के साथ साथ वन्य प्राणी विभाग के करमचारियों को निक्त किया गया है उन लोगों को वोट, बाइना कूलर, टॉर्च, लाइट और अन्य शुरक्षा सामागरी दे दिया गया है झालर आट कर दो लोगों को वोगों को वोगों को वोगों किया गया है झालर आट कर दो, झालर आट कर दो किया जाटिवघ कर दोड़ों Kevin झाल झाल झाल